कक्षा दो की Hindi की पाठ्यपुस्तक रिमझिम भाग दो का आठवां पाठ, तितली और कली, पृष्ठ संख्या छियालीस से उनचास तक। तो आइए सुनते हैं कविता, तितली और कली। रचनाकार शोभा देवी मिश्र।
पृष्ठ छियालीस। पाठ आठ। तितली और कली।
हरी डाल पर लगी हुई थी नन्ही सुंदर एक कली। तितली उससे आकर बोली, तुम लगती हो बड़ी भली।
अब जागो तुम आँखें खोलो और हमारे संग खेलो। फैले सुंदर महक तुम्हारी, महके सारी गली गली।
कली छिटक कर खिली रंगीली, तुरंत खेल की सुनकर बात, साथ हवा के लगी भागने, तितली छूने उसे चली।
पृष्ठ सैतालीस।
अभ्यास।
कविता से। तितली कली के पास क्यों गई थी?
तितली और कली ने क्या खेल खेला?
तितली के क्या कहने पर कली खुश हो गई? अंदाज़ा लगाओ।
तितली कली के पास कब गई होगी? सुबह, दोपहर, शाम।
तुमने समय का अंदाज़ा कैसे लगाया? दो दो बार।
गली गली का मतलब है सारी गलियाँ। कली कली का मतलब है सारी कलियाँ।
अब यहाँ दिए शब्दों का इस्तेमाल करते हुए वाक्य बनाओ। घड़ी घड़ी,
जगह जगह।
घर घर।
डाल डाल।
मिलते जुलते शब्द।
कविता में से वे शब्द ढूंढो जो सुनने में कली जैसे लगते हैं। जैसे कली, भली,
यहाँ दिए गए शब्दों जैसे कुछ शब्द अपने मन से जोड़ो। जैसे बोलो, रिक्त स्थान,
तितली, रिक्त स्थान।
डाल, रिक्त स्थान। पृष्ठ 48 महके सारी गली गली।
महक तुम्हें अच्छी भी लग सकती है और बुरी भी। अच्छी लगने वाली महक को कहेंगे रिक्त स्थान।
बुरी लगने वाली महक को कहेंगे रिक्त स्थान।
ऐसी चीज़ों के नाम लिखो जिनकी महक तुम्हें पसंद है और जिनकी पसंद नहीं है।
पसंद है रिक्त स्थान। पसंद नहीं है रिक्त स्थान।
तुम्हारे आसपास ऐसे कौन-कौन से फूल हैं जिनकी बहुत तेज महक है? फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो।
तुम्हारे घर में किस किस तरह की महक आती है? जैसे साबुन या तेल की महक गुसलखाने से। पृष्ठ उनचास। तुम्हारी बात।
खेलने के लिए कली तुरंत जाग गई थी। तुम किस काम के लिए तुरंत जाग जाओगी और किस काम के लिए जागना पसंद नहीं करोगी? और क्यों?
जागेंगे? रिक्त स्थान। नहीं जागेंगे। रिक्त स्थान। रंग बिरंगी।
हरी डाल पर लगी हुई थी नन्ही सुंदर एक कली।
कविता में पौधे की डाल हरे रंग की बताई गई है। यहाँ दी चीज़ें किन किन रंगों की हो सकती हैं? तितली, रिक्त स्थान,
सूरजमुखी।
रिक्त स्थान।
बैंगन, रिक्त स्थान,
लड्डू, रिक्त स्थान।
पेंसिल, रिक्त स्थान,
प्याला, रिक्त स्थान।
कुर्ता, रिक्त स्थान,
साग, रिक्त स्थान।
संतरा, रिक्त स्थान।
मिट्टी, रिक्त स्थान।